नमस्कार, मिडिया प्लान को प्रस्तुति कारिक्रम नेपाल टोडे मा स्वागत छाँ दर्शक ब्रिंद तपाईलाई की लाग्छा? नेपाल मा कुखुरा पालन बेवसाय योटा गती लो उद्योक रुपमा बिस्तार होना सक्षा? योटा गतीमा कुखुरा पालन बेवसाय को बिस्तार भाहेपनी पछिल्ला दिन हरुमा उच्च ब्यावसाय को जोखीम भंधै यो बेवसाय तर्फ आकरिशित हुने अरको संख्या कम मुदै आयको छा येस्तो अवस्ता का बीच बनी कुखुरा पालन बेवसाय बाट उन्नती गर्ने अरको संख्या बनी कम चैना आजको कारिक्रम को शुरुवाद गरों दांको देवखुरी मा कुखुरा पालन बेवसाय बाटा प्रसस्त आर्थी उन्नती गरना सफल एक उद्धेमिको प्रयास बाटा खगे सुर खनाल एक सक्रिय उन्थमी दांको तुलसी पुर्मा चामल ब्यापार गर थे होनी जन्म घर अर्गाखाँची भैका खगे सुर दुहाजार अर्चाली साल मा बसाय शरी दांको पुगे सुरुमा गरेको चामल को ब्यापार बाटा संतुष्ठ थिये नन उनी सानाई देखीको पसुपंची पालने उनको इच्छे आथी तेही इच्छालाई मुर्त रूप दिन उनले बंगूर पालने विचार गरे तेश पच्छी उनी डेवखूरी जारे र तेहां उनले बंगूर का लागी खोर पनी बनाए तर ब्रामर परिबार का उनलाई बंगूर पालन सामाजिक स्विक्रती नमिले पच्छी उनी कुखूरा पालन तर्फ लागी कुखूरा पालन विवसायलाई जीवन को विवसायक कर्म बनायका खगे शोरले प्रारम्बमा निकई अंडर र ठककर खानु भर्यों कीना भने उनलाई कुखूरा पालन सम्बंदी प्राविदिक ज्यान थिये ना तई पनी उनले यो विवसाया छोडे ना कुखूरा पालन यो क्यां अनम नुक्षरा प्रात कस्ताक। जम्म बीशड़ माद्री माच शर एक एगज दिन गादीना एक कई दिन वह दिना बीशड़ चल्ला माच चुआ अनि कीकना यह चल्ला मोरो अब दिशीत गोई आलो चल्ला बेचो गवाओ और महट एगर वेर्थियर श्चाने शानो एगर वेर्थियर लमाई में तियाना गवायको, कस्त के छाली उना आखा, हुणनेरा, वहनिक, वट। सभंतनों तो वहां को रहे लए कया आए और मैंक को अने है यसाटा के अलने कुअसाना करिक शेक अलने 65 वहां करें नियूह देशली sagt मुलने —पात का शाली यसान क हो ऑब सुली Понढे बहुंतने तह रही कर वह बरिदी। उनना पिन राहिए अपस्ते में पहेंुद्धू की सरज सकनी कौछお願いします सत्वा, संतिन की इपसी बाता हूं भलंड़ भलंड़ शोटबने . मी बड़ सकते दिया यह बडय सकते दो नरी गोज अबकूष则 156 सोटा में बीषटे शन्लिदू रहां को उनको बेवसाय को अहिले ब्यापक महाद वछा अब तीरपन ना साल देखिए कर्व बॉइलर पालन सुरू गारें बशेटी साल में में गहरेलू प्रकार दरता गारें उद्धोग दरता गारें यो बिवसाय मा परिबार का सबई सदस्य को रामरो साथ रा सहयोग छा उनलाई जसले उनलाई सफलताको सिलडी उखलाना मद्धत पुराएदाये को चाछा मेरो पहर परिवार को पालवार को पैरी मायल आमले अजार चलल पालन दानी आमले बाइरक मांची रागा था मो सार समय को परिवार्तन संगई खगे सोरले कुखुराको मासु पनी बिचन थाले का छान। एसका साथ ही चल्ला राई। ताना पनी अन्य साना किसान उर लाई विक्री गरन थाले का छान। आमदानी बढ़तो छान। मैले अईले सर जस्ते अईले दाना पिनी बड़ी ब्यतनी भाया हुनाली। पहिले कारवार मा अईले माले 3,5 लाखो दाना बेचे चुए शालमा। कुखुरा बेवसाय बाटा भायको आमदानी लाई। कुखुरा द्योक को भिस्तार माई लगाय। रह अहिले उनी शफल। मा सफल भायकुछु एक्टम यहला माले सफल मानना पर चान। मा द्योकु बाटा चान। कुखुरा को दाना रा आयातिट चला उंदे उनी अब प्यारेन खुखुरा लियाएर आफई चल्ला उत्पादन गरने अवस्था मापिवित काछन। कुखुरा पालन बाट शफलता को सिखर चुम्दै गरेका खगेशुर। अहिले ब्यवसाइक गर्शित था ब्यापार आयोजना बाट चल्ला उत्पादन गरने योजना कालागी जंडए 36 लाख रुपईयाको उप आयोजना स्विकृत भायपची अजह उत्षाहीत बनेका छन। यहला एग्रोबेटर बन्च यहसले खास यह कुखराको अन्ना बड़ बच्चा निकालनी यो यहसको उदश्षी यहसले गरनी काम मानेको मैले तेशी को लाइने यो पर्जल पेश गारी को थे अनुरुक काम हो देशा दियो मिशिन आई शागी कोछा फोईला किस्ता हो खनाल पोल्ट्री एंड फिल इंडर्स्टीज लाइ दांग मा मात्र नभायर राप्ती अंचल मैं एक उतक्रिष्ट उद्योक कुरूप मा विकास गरने लक्षे लिये काछन खगे सोर उनिक जधारन गरे की हुदईनार भन्ने उक्तिको कुखरा व्यवसाहे सम्मंधियो प्रसंग पछे लागाउं चितोवन तर्फा चितोवन मा व्यवसाहेक तरकारी खेती बाटै आफनो परिचे बनावन सफल भांटा गाउंको पछिल्लो अबस्ता सहित उपस्तिदूने छों युबिश्रान पछे खाना खानू अगाडी चरपी गय पछी बच्चा को दिशा दोहे पछी खाना पसकनू अगी साभम पानी ले हाथ दुने पानी बसानुँबिश्रान जनहीत का लागी ग्रामिल खाने पानी तथा सर्षथाई कुस्पी का समिधि चितवन को चैनपूर गाविशका गाउं हरुमा भांटा खेतिले ब्यापकता पायेको छा चायनपुर को खायरानी रा सिमल घारी गाउमा ब्यावसाय कुरूप मा भांटा खेती नगरी को परिवार फेटनेई मुश्किन पार्षा अरू तरकारी बाली को ब्यवस्थित खेती मुदए आया पनी नेपाल मा ब्यवसाईक रूप मा भांटा खेती को बिकास र विस्तार हुन थाले को भाने धेरेई समय भाय पस्ताइन केही समय अगी छिमेकी मुलुक भारत बाटनेपाल मा भांटा आया तोंठ्यों तरह अहीले भने यू तरकारी बाली को व्यापक खेती गरना थाली है कछा। खास गरी नियानो अभा पानी बलवटे रप पांगो माटो मा खेती गरना शकिने यू तरकारी बाली हि जो आज चितवध का गां गां मा विस्तार भए रहा कुछा। किसान हरु पनी अहिले भांटा खेती तर्फ आकरशीत भागा छन। गाउं भरी नई भांटा खेती गरन थालिये पछी, चितवन को चैनपूर गाविशको उड़ान मर्द्वी खई रहनी गाउं, अहिले भांटा गाउं को रुप मा परिचे पाउन थाले को छ। एहां का दुई तिहाई भांटा बड़ी गाउंले हरु ब्यवसाइक भांटा खेती मा शक्रिय भाहरा लागे का छन। आमदानी प्रशस्त हुने देखे पछी, आपनो जग्गा जमिन नहुने हरुने पनी, अहिले जिमेकी नातेदार को जग्गालियेर भांटा खेती गर्न थाले का छन। खई रहनी गाउंबाट प्रभावित भाहरा सिमल गारी का किसान हरु पनी भांटा खेती मा जुटे का छन। अरु तरकारी बाली भांटा खेती गर्न सजीलो र नाफा पनी मनग्य उने भाहर का कारण। किसान हरु एसरी भांटा तरफां आकरशीत भागा हों। असार साउन मा बिरना लगाएक। भांटा को बोटले भधव देखी थागुन सम्म लगातार फल देछा। यो तरकारी बाली लाई फूल फूलने समयमा मुन्टा मा लागने रोग बाट बचावन सक्कियो भाने रामर उत्पादन लिन सक्किन छा। जितवनको चैनपूर को सिमल गारी गाउमा मात्रे बार्सेक एक करोड रुपिया भंदा बडिको भांटा उत्पादन हुन्छा। चैनपूर मा जस्ताई अन्यत्र पनी एसरी मौसम अनुसार को तरकारी हेती को विकास र विस्तार गर्न सके। नेपाल मा तरकारी को निम्ती बाहीर को भर्पर ने अवस्था अटाउन अवस्य सकी छा। यसरी तरकारी बालीके कारण गाउंको परिचे मात्र फेरियेको छाई। गाउंले किसानर को जिवन स्तर समेद सुधावियेको छा। चितवन को यो प्रसंग पची लागाउं तनहु तर्फा। तनहुमा पनी क्रिशी तथा पसु चौपाया पालन मा सक्रिये उन्यर को संख्या बड़दे गायको छा। तनहुमा पसु चौपाया पालन मा उदार अणिया ब्यक्ति बनेका एक उद्धमिको काम को चर्चा गरने छों यो बिजरान पची। तनहु को यामफा फाट का उद्धमिको पुश्पा पौडेले। शुरूगरे को गाई पालन बेवसाय जिल्ला कई नमुना गाई पालन बेवसाय को रुपमा विस्तार बाई रहेको छा तेसले उनले आफनो गाई फार्म को नाम पनी नमुना गाई फार्म राखे का छा अर्थिक अबस्था कमजूर भाई बची पढ़ाई चाड़ेर उबासंगे तरकारी घेतीमा लागे का तनहुका पुस्प पाउडेल केही बर्ष तरकारी में सक्रिय बाई तर उनको मन स्थिर्थिये न आर्थिक संब्रिदिका लागे बिदेश जाने निधो करे निरंतर को जहन्जाटले बिदेश को यात्रा पनी सफल वला जस्तो लागे न एसे बीच एता योटा गाई पनी किनी हाले गाई पालन मा रूची बड़ेका पुस्पली दूद बेचे रकमायको पैसा बाटा और को गाई के बाई अनि गाई हरू का बाच्ची हरू भैलाउदे जाना दूजार पैसेठी साल सम्मण सोर वटा गाई जुटाई सके गाथी उल्ले तेस पथी गाई पालन को अभियान बेवसाईक रूपमा अगी बड़ थाले कि कि अधे भी मिलाई भी में आड़ भी में थाल कि नाकिका पाल भी मीची को अधर कि अधे जीन थाल कि एक अधिए नहीं सुरू मात दैनीक 21 लीटर दूग पेस थे होने अहिले दैनीक 200 लीटर दूद बेसने अईशियत मा फुगे ग्राछन अहिले जस्तो दूद बेसना काला आगी दुख्खा भव्रू पाताई नहीं अहिले रजी कईको यामपा फार दूग दूद पादक सहकारी स्थादे सबई दूद कीनि देज्जा कामगर्दाई जादा पुछपलाई अनुभवले धेरे कुराशिकाया कछा गाईलाई लागने रो गहरू को बारेमा पनी उत्तिकई सचेत छन उनिष्ट इस तो बनी उधर जा ते वाल जाई अवा ब्याक्षीन कोचे अवा जुनले बेवसाय कार जा जुन बाइतीले तियोले जाई एकदम पहले आपे सचेत उन बरते जाई आमरो यहां सरकार ले आवा पहला गेपनी बन्दानी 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 घर थाबन बाईए न अवहले जाई टाइम जाँ अवा लब दाश महीं आजाई उनको उद्धम बाट परिबार बाहिक चार जनाले प्रतक्षे रोजगारी बाहिक आछाँ नमुना गाई भाम अहिले बेवसाई कर्शी तथा द्यापार आयजना द्वारा संचाली उप आयजनामा चनट मा परेको छाँ अमरे यह प्याक्ट को आयजना परिशा गेशने अवा यह तीमा तै यह अईले बागो इस थान मा जाई यह गाई अवा पतासा ठीवड़ गाई रहने तो संबह में चांधे शाई नहाई पुषप यह उपा आयजना मार्फत थाम को इसतर ब्रदी मा शक्रिवड़ गाई गाई मात्र की अन्य पशुच अउपाया कुखुरा, हास, तरकारी खेती लगायत थुप्रई व्यवसायको संबहावना उत्ति कई छा किने की दैनिक उपब्यग्य बस्तुमा आधारित यह ता उत्पादन उपभोग नगरी सुखाई छाई ना यह ता उत्पादन लाई 200 बजार मा प्रतिस परधात्मक तरिकाले कम खर्चमा पुर्यामनों सक्छों की हमी पनी तेहा तर्फ किना द्यान ना दिनी आस्त आजला यतिने यो कारेक्रम मा हमी तपाई दर्शक सामू आजको नेपाल को एस्तेई बास्तबिक्ता र आबसेक्ता राखचों जसले तपाई हामरो जीबन को गती रस्सैली संगा सीधा सरोका राखे कोंछ तपाई सगपनी कुने यस्ता बिशेर रुच्छन बने हामिला इसंपर गराखणोज आरको अपता नया बिशेका साथ उपस्ति दोने छों तब समका लागी नेपाल टुडेई इनी विधा चाहन छों नमस्का झाल झाल